हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि जो छुट्टी का टाइम था उसमें आपने प्रॉपर तरीके से पढ़ाई की होगी और जो भी चीज़ें हमने डिस्कस की थी उन सारी चीज़ों को रिवाइज़ किया होगा। तो लास्ट टर्न पे हमने चैप्टर स्टार्ट किया था सांख्यिकी, जो कि आपकी बुक का चैप्टर नंबर थ्री था और उससे हमने दो एक्सरसाइजेस समझी थी। अभी उसी चैप्टर में एक नया टॉपिक है जो कि आपने अभी इससे पहले नहीं देखा होगा, तो हम उस टॉपिक को डिस्कस करेंगे। और हमारा टॉपिक है आंकड़ों की केंद्रीय प्रवृत्ति और उनका प्रकार। एक्चुअली केंद्रीय प्रवृत्ति का मतलब क्या होता है कि जो भी हमारे पास डेटा है, जैसे कि जिस भी चीज़ के बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं उससे रिलेटेड जो भी हमें डेटा मिला है, तो कोई एक ऐसा नंबर हो जो कि उन सारे डेटास को क्या कर रहा हो, रिप्रेजेंट कर रहा हो। जो भी डेटा दिया गया है उन सारे डेटा को रिप्रेजेंट करने के लिए एक सिंगल न्यूमेरिक वैल्यू जो होती है, एक संग, एक सिंगल जो अंक है जो कि पूरे डेटा को शो करेगा, उसी को हम, उसी के मान के लिए हम क्या निकालते हैं, केंद्रीय प्रवृत्ति का माप निकालते हैं। अगर हम डेफिनेशन समझना चाहें केंद्रीय प्रवृत्ति यानी कि सेंट्रल वैल्यूज़ का, केंद्रीय मान जो है, तो केंद्रीय प्रवृत्ति से अभिप्राय अभिप्राय जो है वो उन संख्यात्मक माप से है, उस न्यूमेरिक वैल्यू से है जो कि प्राप्त आंकड़ों का सबसे अधिक क्या करता है, प्रतिनिधित्व करता है। यानी कि बाकी सारे डेटाज को शो करने के लिए हम अगर वही सिर्फ एक सिंगल नंबर बोले तो उससे समझ में आ जाएगा कि बाकी सारे डेटाज जो हैं वो भी उसी के आसपास हैं। अब इसको मेजर करने के जो तरीके हैं, जिसमें से कि पहला है समांतर माध्य, जिसको कि हम क्या कहते हैं, अरिथमेटिक मीन या फिर मीन भी कहते हैं। तो इसमें करना क्या होता है कि जितना भी आपको डेटा दिया गया है आप उसको ऐड करिए नॉर्मल तरीके से, और फिर जितना नंबर ऑफ डेटा है, जितने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस है, उससे क्या करना होता है, डिवाइड करना होता है। अब जो आपके सिलेबस में है तो सिर्फ यही एक चीज़ है, यानी कि समांतर माध्य या फिर मीन, सिर्फ यही चीज़ हमें यहाँ कैलकुलेट करनी है। बाकी इसके अलावा दो और तरीके हैं, जिसको कि हम, जो दूसरा तरीका है उसको हम माध्यमिका कहते हैं या फिर मीडियन कहते हैं, और एक तीसरा तरीका है जिसको कि हम मोड यानी कि बहुलक कहते हैं। तो ये दोनों आपको अपनी नेक्स्ट क्लासेस में स्टडी करना है। अभी के लिए हमें सिर्फ और सिर्फ क्या पढ़ना है, समांतर माध्य। अब समांतर माध्य निकालने के लिए दो तरीके के प्रश्न होंगे आपकी किताब में, दो तरीके के क्वेश्चंस हैं जिनको कि हमें इस बार क्या करना है, डील करना है जिनके साथ। तो एक एक करके हम समझेंगे कि हमें कौन से टाइप के क्वेश्चंस को कौन से तरीके से सॉल्व करना है। तो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं।
केंद्रीय प्रवृत्ति की मापें मुख्यतः तीन प्रकार की होती हैं। सबसे पहला है समांतर माध्य, जिसे अंग्रेजी में हम अरिथमेटिक मीन कहते हैं। दूसरा है माध्यिका या माध्यक, जिसको कि हम मीडियन कहते हैं। और तीसरा है बहुलक, जिसको कि हम मोड कहते हैं। लेकिन आपके सिलेबस में सिर्फ एक ही तरीका है जिसको कि हम समांतर माध्य कहेंगे, और ये बहुत ही सिंपल है क्योंकि हमने पिछली क्लासेस में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चंस सॉल्व किए हैं। तो चलिए देखिए कि समांतर माध्य होता क्या है। आंकड़ों के एक समूह के लिए अधिकांशतः प्रयोग किए जाने वाला प्रतिनिधि मान जो है वो समांतर माध्य कहलाता है और इसको संक्षेप में मीन कहते हैं। बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है जिससे कि हमें मीन कैलकुलेट करना होता है या फिर समांतर माध्य कैलकुलेट करना होता है। ठीक है, करना क्या है कि जो भी डेटा आपको दिया गया है उसको जोड़ना है और जितने नंबर ऑफ टर्म्स वो आ रहा है उसको हम, हमें उसको क्या करना है, डिवाइड कर देना है। जैसे देखिए, कक्षा सात के छः विद्यार्थी हैं जिनका कि टेस्ट हुआ था और उनको हंड्रेड में से इतने मार्क्स मिले हैं। आपको समांतर माध्य निकालना है, तो आप क्या करेंगे, इन सारी संख्याओं को जोड़ेंगे और फिर टोटल जितने नंबर्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, टोटल छः नंबर्स हैं, तो छः से हमने इसको क्या किया, डिवाइड कर दिया। तो जो वैल्यू हमें मिलेगी वही इन पूरी संख्याओं का क्या कर रही है, प्रतिनिधित्व कर रही है, और इसके लिए हम उसे कहेंगे कि वो क्या है, समांतर माध्य। अगर डेफिनेशन समझना चाहें तो समांतर माध्य वह मान है जो दिए हुए पदों के योगफल में पदों की संख्या से भाग देने पर प्राप्त होता है। ठीक है, तो अब समझते हैं कि समांतर माध्य हमें दो तरीके के क्वेश्चंस मिलेंगे और इन दोनों तरीके के क्वेश्चंस को हमें सॉल्व करना होगा। पहले तरीके का जो क्वेश्चन है वो है कि अवर्गीकृत, यानी कि नॉट कैटेगराइज्ड, कैटेगरी के फॉर्म में नहीं है, अवर्गीकृत आंकड़ों के समांतर माध्य की गणना जहां पर कि आपको बारंबारता नहीं दी गई है। तो इसका मतलब क्या है कि मान लीजिए जो क्वेश्चन होगा उसमें आपको डेटा दिया होगा X one, X two, X three, X four, X five, ऐसे करके कुछ एक्स एन तक मान लेते हैं डेटा दिया गया है और आपको निकालना है समांतर माध्य। तो समांतर माध्य क्या हो जाएगा, इन सभी का जोड़, यानी कि X one plus X two plus X three and so on, कहाँ तक जोड़ना है, एक्स एन तक। और फिर कितने नंबर ऑफ टर्म्स हैं, एक दो तीन चार पाँच, ऐसे करके एन तक है, तो इसको हम एन से डिवाइड कर देंगे। इसी चीज़ को अगर हम छोटे में लिखना चाहें तो हम एक सिंबल का यूज़ करते हैं। इस सिंबल को हम सिग्मा कहते हैं। ये ग्रीक भाषा का एक अक्षर है जिसका कि मतलब होता है योगफल। जैसे अगर हम प्लस बनाते हैं तो इसका मतलब क्या होता है, जोड़ना, और फिर हम समझ जाते हैं कि इधर दोनों संख्याएं जो लिखी हुई हैं इन दोनों को हमें जोड़ना है।
तो इसी तरीके से ये जो सिंबल बना हुआ है इसको हम सिग्मा कहते हैं और इसका मतलब होता है योगफल। तो हमने यहाँ लिखा summation x upon N. Summation x या सिग्मा एक्स जो है वो इसी के बराबर होता है। अब मान लीजिए कि आपको कुछ संख्याएँ दी गई हैं और आपको उनका समांतर माध्य निकालना है, तो उसके लिए हम आपकी बुक का ही उदाहरण तीन देखते हैं। कक्षा सात के दस शिक्षार्थियों के भार आपको दिए हुए हैं और आपको उनका समांतर माध्य निकालना है। तो समांतर माध्य का सूत्र हमें पता है क्या होता है, कुल पदों का योग बटा पदों की संख्या, यानी कि समेशन एक्स या सिग्मा एक्स अपॉन एन। तो हम क्या करेंगे, जितने नंबर्स दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पहला नंबर है fifty six plus forty two plus forty plus thirty eight plus fifty two plus forty eight plus forty five plus forty five plus forty four plus forty, ये सारे नंबर दिए गए थे। तो हमने क्या किया, इन सारे नंबर्स को जोड़ लिया और फिर कितनी संख्या है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो हमने इसको दस से क्या किया, भाग दे दिया। जोड़ने पे जो वैल्यू आ रही है वो है चार सौ पचास और उसको दस से भाग करेंगे, आंसर कितना आ गया, पैंतालीस किलोग्राम। यानी कि जो भार दिया गया है, अगर हम एक सिर्फ एक नंबर कहना चाहें जो कि उन सारे नंबर्स को डिनोट करे, जैसे कि क्लास में मॉनिटर होता है तो वो अगर बच्चों को कोई प्रॉब्लम होती है तो वो मॉनिटर से कहते हैं, फिर मॉनिटर जाके क्लास टीचर से बात करता है। उसी तरीके से एक ऐसा नंबर जो इन सारे डेटा को रिप्रेजेंट कर रहा है वही क्या होता है, मीन होता है। और इस क्वेश्चन में मीन की वैल्यू कितनी आ रही है, फोर्टी फाइव आ रही है। तो अब आपकी एक्सरसाइजेज में जो क्वेश्चंस है, जैसे कि पहला क्वेश्चन है या दूसरा क्वेश्चन है, जहाँ की आपको अवर्गीकृत आंकड़े दिए गए हैं और बारंबारता नहीं दी गई है, मतलब रिपीटेशन नहीं दिया गया है, तो उस केस में आपको क्या करना है कि इन नंबर्स को जोड़ना है और फिर कितनी संख्या है, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ दिया भी, भी हुआ है पाँच शिक्षार्थी हैं, तो पाँच से हम भाग दे देंगे, हमें समांतर माध्य मिल जाएगा। इसी तरीके से ये क्वेश्चन भी देखिए, सेम उसी तरीके से हो जाएगा। क्या करना है, इन नंबर्स को जोड़ना है और टोटल जितने शिक्षार्थी हैं, यहाँ पंद्रह शिक्षार्थी हैं, तो पंद्रह से भाग देंगे। इसी तरीके से यहाँ पे ये सारे नंबर्स हैं, आपको समांतर माध्य ज्ञात करना है, तो हम क्या करेंगे, दस बालिकाएं हैं तो इनको ऐड करने के बाद दस से डिवाइड कर देंगे। एक और क्वेश्चन करेंगे हम, प्रयास कीजिए का तीसरा पार्ट है कि यदि दो तीन और x का समांतर माध्य तीन है तो x का मान क्या होगा, ये आपको निकालना है। तो आपको पता है कि समांतर माध्य बराबर होता है किसके, पदों का योगफल बटा पदों की संख्या, है ना। समांतर माध्य बराबर होता है पदों का योगफल बटा पदों की संख्या के। और यहाँ पे आपको जो टर्म्स दिए हुए हैं वो क्या दिए हुए हैं, देखिए आपको दिया गया है तीन नंबर दिए गए हैं, दो, तीन और एक्स। तो जो समांतर माध्य होगा वो इन तीनों को जोड़कर और कुल कितनी संख्या है, एक दो तीन, तो तीन से भाग देने पर मिलेगा। और यहाँ आपको दिया हुआ है कि इनका समांतर माध्य जो है वो तीन के बराबर है। आपको निकालना है कि x कितना होगा, तो इसी को हम लिख सकते हैं तीन बराबर, ये जोड़ेंगे पाँच प्लस एक्स बटा तीन। इस तीन को हम तीन बटा एक लिख सकते हैं। ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करेंगे। तीन गुणे तीन बराबर होगा वन और इसको मल्टीप्लाई करेंगे फाइव प्लस एक्स से। इसी को लिख सकते हैं तीन त्रिक का नौ और ये हो जाएगा फाइव प्लस एक्स। यहाँ से x का मान कितना आ जाएगा, नौ में से अगर हम पांच को घटा दे तो चार, यानी कि x की वैल्यू कितनी आ गई, फोर आ गई। तो इस तरीके के क्वेश्चंस भी आपको दिए जा सकते हैं आपके एग्जाम्स में, जहां पे कि अवर्गीकृत आंकड़े होंगे, उनका आपको समांतर माध्य निकालना होगा और बारंबारता नहीं दी होगी पदों की। जो दूसरा केस है, जो दूसरे तरीके के क्वेश्चंस पाए जाते हैं इस चैप्टर में, वो हैं कि अवर्गीकृत आंकड़ों का समांतर माध्य आपको निकालना होगा जहां की बारंबारता आपको दी गई होगी। तो इस टाइप के जो क्वेश्चंस होते हैं वो टैबुलर फॉर्म में होते हैं, यानी कि टेबल के फॉर्म में दिए होते हैं ऐसे करके, ठीक है। यहाँ आपको कोई कुछ संख्या दी होगी, यहाँ दूसरा कुछ दिया होगा, फिर ऐसे ही करके यहाँ अलग अलग नंबर्स दिए गए होंगे। जैसे मान लीजिए पांच, ऐसे करके तो टेबल के फॉर्म में डेटा दिया रहता है, यानी कि ये जो नीचे वाली संख्या है वो उसकी बारंबारता बताती है, फ्रीक्वेंसी बताती है, और ऊपर वाली जो संख्या है वो उसके पद बताते हैं। अब इस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करते हैं, तो सबसे पहला काम आपका होता है कि सबसे पहले प्रत्येक पद में संगत बारंबारता से गुणा करते हैं, यानी कि इसको इससे गुणा करेंगे, इसको इससे गुणा करेंगे, इसको इससे, ऐसे करके हर एक टर्म को गुणा करते हैं। और सबसे पहले हम अगर हम इसका ऐसे टेबल बनाएं, मान लीजिए आपको एक टेबल दिया जाए x और y का, जहां टर्म्स जो लिखे हैं वो ऐसे हैं, x1 जो है वो f1 बार आया है, x2 जो है वो f2 है, x3 जो है वो f3, मान लीजिए हमने तीन लिखा है, ऐसे करके ये कहाँ तक जाता है, n तक जाता है, जैसे हमने पिछली बार पढ़ा था। तो ऐसे करके आपको एक टेबल बनाई गई है और आपको समांतर माध्य निकालना है। तो यहाँ पर सबसे पहला स्टेप वन हमारा क्या होगा कि हम एक्स वन एफ वन निकालेंगे, यानी कि इन दोनों नंबरों को हम, इन दोनों संख्याओं को हम गुणा करेंगे और वो लिखेंगे। फिर ऐसे ही एक्स टू एफ टू निकालेंगे, इन दोनों को गुणा करेंगे एंड सो ऑन, कहाँ तक, एक्स एन एफ एन तक गुणा करके सबका मान निकाल लेंगे। स्टेप टू क्या होता है कि इनको हम जोड़ेंगे, यानी कि X one F one plus X two F two plus and so on X N F N, इन नंबर्स को हम जोड़ेंगे। और आखिरी स्टेप, स्टेप थ्री क्या होगा कि इनको जोड़ने के बाद जो वैल्यू हमें मिली है वो वैल्यू हम यहाँ लिखेंगे और जितनी संख्या है, जैसे मान लीजिए यहाँ एन है, एक दो तीन चार ऐसे करके एन तक है, तो इसको हमने क्या किया, एन से एफ एन से डिवाइड कर दिया। एफ एन क्या संख्या कितनी है, एक दो तीन चार and so on. F N क्या होता है, यहाँ पर हम ऐसे सम बना देते हैं, समेशन एफ एन। तो समेशन एफ एन क्या होता है कि जितनी बारंबारता आई है, जितनी फ्रीक्वेंसी आई है, उनका योग होता है। तो हम पहले इन सारी चीज़ों को ऐड करके न्यूमरेटर में लिखेंगे और डिनोमिनेटर में हम सारी फ्रीक्वेंसीज को ऐड करके लिखेंगे। एक सिंपल सा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जिससे कि ये कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। एक्सरसाइज 3b का क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे हम, जहाँ की नीचे दी गई सारणी के आंकड़ों का समांतर माध्य निकालना है। आपको दिए हुए हैं इस तरीके के करके टेबल के फॉर्म में डेटा दिया हुआ है, ठीक है। अब सबसे पहला स्टेप हमने क्या बताया, इन टर्म्स को मल्टीप्लाई करना था। जब हम इन टर्म्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो उसके लिए हम एक ऐसा टेबल बनाएंगे। आप यहाँ लिखेंगे उत्तर, और जब उत्तर लिखेंगे उसके बाद सबसे पहले आप यहाँ लिखेंगे पद, यहाँ लिखेंगे बारंबारता और यहाँ लिखेंगे पद बारंबारता, और तीसरा कॉलम होगा पद गुणे बारंबारता का, ठीक है। अब सबसे पहले आपको यहाँ दिया हुआ है चार, छः, आठ, दस, बारह और चौदह। यहाँ दिया हुआ है तीन, चार, दो, दो, छः, आठ। सबसे पहला क्या काम था हमारा कि हमको उसको मल्टीप्लाई करना था। तो चलिए फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, सिक्स फोर ज़ा, यहाँ लिख सकते हैं आप फोर इंटू थ्री बराबर, यहाँ लिख सकते हैं six into four, six four ज़ा ट्वेंटी फोर, एट टू ज़ा सिक्सटीन, टेन टू ज़ा ट्वेंटी, ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू और फोर्टीन इंटू एट कितना हो गया? वन वन टू ऐसे करके हमने क्या किया? पहला स्टेप कंप्लीट किया जिसमें कि हमको टर्म्स को क्या करना था? मल्टीप्लाई करना था। अब हम क्या करेंगे? यहाँ ऐसे करके कॉलम बनाएँगे रो बनाएँगे, यहाँ लिखेंगे योग। इन टर्म्स को जोड़ेंगे। ये है समेशन एफ़ की वैल्यू और इनको जोड़ेंगे तो ये हमें देगा समेशन एफ़ एक्स की वैल्यू। तो चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह ग्यारह और छः, सत्रह सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस। ये वैल्यू कितनी आ गई? पच्चीस आ गई। अगला काम क्या हमारा कि हम इन संख्याओं को जोड़ेंगे, यानी कि twelve plus twenty four plus sixteen plus twenty plus seventy two और प्लस वन वन टू। इनको जोड़ने पे जो वैल्यू मिलेगी वो है two hundred and fifty six. अब हमें क्या करना है? समांतर माध्य निकालना है, जो कि क्या होता है? Summation F X upon summation F. That is summation F X की वैल्यू कितनी है? टू फिफ्टी सिक्स और ये है ट्वेंटी फाइव। जब आप इसको डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा वैल्यू कितना? टेन पॉइंट टू फोर और यही हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। तो इसी तरीके से आप इस चैप्टर के, यानी कि जो थर्ड चैप्टर है सांख्यिकी, उस चैप्टर के सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। आपको पीडीएफ भी भेजा गया है, तो वही क्वेश्चंस आप अपनी फेयर कॉपी में करेंगे और इसके अलावा सारे क्वेश्चंस आप अपनी प्रैक्टिस कॉपी में सॉल्व करिए। अगर कुछ ऐसा है जो कि प्रॉब्लम हो रही है तो वो आप पूछिए। कल आपका गूगल मीटिंग, गूगल मीट पे आपकी क्लासेस होंगी, जिसमें कि अगर कोई डाउट है तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, टाइम आपको मेंशन कर दिया जाएगा। और फिर इसके बाद अगले टर्न से हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। Thank you class.